Hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आज के हमारे इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि बहुत लोगों को इस बात में संदेह संदेह है और संशय है कि क्या RO ARO जो री एग्ज़ाम होगा और जो लोग पहली बार परीक्षा में एब्सेंट थे और परीक्षा में नहीं बैठे थे, वो क्या दोबारा जो परीक्षा होगी री एग्ज़ाम में वो उनको एग्ज़ाम देने को मिलेगा या नहीं। तो इस बात की चर्चा जो है बहुत ज़्यादा है और बहुत सारे लोग इसके चक्कर में तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं। तो मैं आप लोगों के शंका का समाधान करना चाहता हूँ कि ऐसे ही परिस्थिति आई थी जब 2016 का RO ARO exam जो है कैंसिल हुआ था और बाद में 2021 में उसका री एग्ज़ाम कराया गया था। तो जितने लोग उसमें शामिल थे, जिन्होंने भी फॉर्म अप्लाई किया था, सबका जो है फॉर्म अप्लाई किया था, सबका एडमिट कार्ड आया था। तो हम ये आशा करते हैं कि जितने लोग इस 2023 में आरओ का फॉर्म भरे हैं, चाहे वो एग्ज़ाम में बैठे हों या फिर एग्ज़ाम में ना बैठे हों, लेकिन सभी लोगों का एडमिट कार्ड जारी होगा। तो आप ये निश्चिंत रहिए कि आपका एडमिट कार्ड जारी होगा या नहीं जारी होगा। तो एक अपना श्योर हो जाइए कि आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है और उसमें आप एग्ज़ाम में बैठ भी सकते हैं, भले से आप उस एग्ज़ाम में अनुपस्थित रहें, एग्ज़ाम देने नहीं गए हैं, फिर भी आप एग्ज़ाम री एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। तो आज से अपना संशय दूर कर लीजिए और RO ARO की स्ट्रेटजी वाला वीडियो यहाँ पर अभी शेयर कर दिया जाएगा। थर्ड तीन महीने की पूरी एक कंप्लीट स्ट्रेटजी। और इसके अलावा हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है टारगेट RO ARO 2023, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपको सारा पीडीएफ मिल जाएगा और जिससे आप जो है आगे की तैयारी कर पाएँ। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you so much.